Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस कि आपके पर्सन आपके लिए क्या डीप फीलिंग्स रखते हैं और उनका नेक्स्ट एक्शन या नेक्स्ट मूव क्या रहेगा, ठीक है। आप पूछोगे कि मैंने यहाँ पे जो स्टील है उसको क्यों यूज़ किया, ठीक है, ये कुछ अजीब नहीं है। स्टील इसीलिए मैंने यूज़ किया है because steel is one of the strongest metal, ठीक है। तो ये जो धातु है ये सबसे ज़्यादा मजबूत माना जाता है, ठीक है। तो रिश्ते में आप लोग की मजबूती आए तो इसलिए मैंने इसको लिया है ताकि मैंने इसके साथ रिलेट कर पाऊँ रीडिंग को, ओके, और सबसे बेस्ट क्लैरिटी आपको मिले। तो डेफिनेटली ये रीडिंग जो है ये Timeless है, जेंडर न्यूट्रल है, मेल फीमेल सभी के लिए है। I have taken today the peach colour candle. मुझे नहीं पता आपको स्क्रीन में क्या दिखाई दे रहा होगा, कौन सा colour, but this is a peach colour candle, ठीक है। ये डेफिनेटली रिलेशनशिप में सॉफ्टनेस, ठीक है, जो पीच कलर है डेफिनेटली जेंटल लव को इंडिकेट किया जाता है। सो लेट्स सी क्या आता है और जो भी इनका नेक्स्ट एक्शन रहेगा, नेक्स्ट मूव रहेगा, क्या उनके मन में क्या चल रहा है, वो सारी चीज़ हम यहाँ पे डेफिनेटली यहाँ पे देखने वाले हैं, okay. So let's find out. इसके बाद हम टैरो को भी वेरीफाई करेंगे। ऑलराइट, तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें, इंस्टाग्राम में फॉलो करें और जो इंस्टाग्राम का जो आईडी है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ रहेगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। आप उस पर्सन के बारे में लगातार सोचिए जिनके लिए आप इस रीडिंग को देख रहे हो ताकि आपको चैनलाइज हो मैसेजेस, ऑलराइट। और हम आपके बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे कि क्या आपके मन में चल रहा है। So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं वो अपने पार्टनर्स के बारे में क्या फील कर रहे हैं, पहले हम देख लेते हैं वो क्या फील कर रहे हैं। हाँ, आपने यहाँ पे देखा है इस तरह से कुछ आया यहाँ पे एक वेव, मतलब आपके मन में ऐसा है ना किसी तरह, ठीक है, ये जो गिरहा है, ठीक है, किसी तरह ये प्रॉब्लम जो किसी के उंगली की वजह से हुआ है, किसी ने यहाँ पे इंटरफेरेंस किया है, ठीक है, उसी के वजह से सारी सिचुएशंस जो है बिगड़ गए, ठीक है। और यहाँ पे क्लियरली थर्ड पार्टी का इंडिकेशन है। अभी हमें देखना है ये थर्ड पार्टी कौन है, क्या इनके अफेयर्स है, क्या इनके करियर है, क्या इनके फैमिली है, वो कौन है।
देखो, यहाँ पे जो है ना, आपको दिखाई दे रहा होगा this is like a flower ये खिल सकता था, ठीक है, बहुत अच्छा से। लेकिन किसी की दखल अंदाजी से बहुत ज़्यादा ये रिश्ता जो है ना, इस तरह से आया कि ये पर्सन आपको कॉर्नर कर दिया साइड कर दिया। ये आपकी बात को सुनने की कोशिश भी नहीं की है। समहाउ I feel कि आप सितारे को देखते हो, चाँद को देखते हो और इस पर्सन का याद आपको बार बार आ जाता है। यहाँ पे एक पर्सन के नीचे यहाँ पे एक बॉल जैसा कुछ दिख रहा है, हो सकता है ये पर्सन या आप, एस लेटर यहाँ पे है, S letter is there, clearly it is there. S indicates the sun, ठीक है। तो सूरज की रोशनी अंधेरे को डेफिनेटली उजाला कर दे, तो आप यही चाहते हो, ठीक है। कुछ लोग यहाँ पे अगर मैरिड हो या आप लिव इन रिलेशनशिप में थे या आप फिजिकली उनके साथ कनेक्टेड थे समहाउ, तो आपको वो प्यार डेफिनेटली चाहिए, ठीक है। ऑफ कोर्स आप चाहते हो कि आप इनके साथ डेफिनेटली कोजी रिलेशनशिप में इन्वॉल्व हो। आपकी मन का जो कामना है वो ऐसा है कि किसी भी तरह ये प्रॉब्लम्स का अंत हो जाए और आप इतना ज़्यादा, मुझे लग रहा है कि आप इतना ज़्यादा इस पर्सन के पीछे यू आर लिटरली क्रेजी और आपके सर घूमते हैं बार बार। अगर आप नेगेटिव सोचते हो ना, पूरी तरह से आपके सर जो है ना घूम जाते हैं एकदम। क्या हाल होगा, क्या फ्यूचर है इस रिलेशनशिप का, ये बार बार सोचते रहते हो और कन्फ्यूजन भी है आपका बहुत ज़्यादा, क्योंकि आपको ये पर्सन ने कभी भी शायद जैसे बोलता है ना कि ठीक है मैं आपके साथ हूँ, इस तरह से इन्होंने आपको कभी भी कंफर्ट नहीं दिया। आप ही की तरफ से बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव था। और देखते हैं, देखो अभी हम देखेंगे आपके पर्सन क्या फील करते हैं, क्या उनके भावनाएं में कुछ चेंजेस हुआ है। हम्म। <laughs> ओ, ओ, ये पर्सन आपको हिंट्स दे रहे हैं छोटे छोटे टुकड़े में। देखो यहाँ पे लव सिंबल आ रहा है कि आपको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। वो हसीन मुलाकात इनको बहुत ज़्यादा याद आ रहा है। यहाँ पे ना मुझे इस तरह से फीलिंग हो रहा है, देखो it is becoming a very you can say unique cycle and ये एक फ्लावर की तरह भी दिख रहा है। It's like that. मुझे इस तरह से लग रहा है कि आप लोग कोई कैफ़े में या हो सकता है कि कुछ ऐसे जगह पे maybe somehow you had gone for a meal या लंच या डिनर आप लोग ने साथ लिया था। I do feel it's like Just a second. Yes, I do feel like it's an ice cream cone और समथिंग which was form. ठीक है, तो मुझे लग रहा है आप लोगों ने एक ही साथ कोकोनट वाटर या आइसक्रीम या कुछ तो इस तरह स्वीट डिशेस एक साथ टेस्ट किया है। ठीक है, जैसे एक ही स्ट्रॉ में करते हैं कोकोनट जूस, या हो सकता है आपने I do feel with this, uh, thing maybe something strawberry और butterscotch, some ice creams you had tested together. दोनों ने एक ही साथ उसका डेफिनेटली लाभ उठाया है। ओके, क्योंकि आप इनको फुल्ली कंप्लीटली ब्लाइंडली ट्रस्ट करते थे और ये रिलेशनशिप काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी था। ठीक है, बाद में ये पर्सन आपसे भागने की कोशिश की। यहाँ पे ये पर्सन देखो जाके छुप गए भीड़ के पीछे। I can feel their energy all around you. अभी ये पर्सन चाहते हैं कि just a second, something is vibrating over here. हम्म, कुछ वाइब्रेट कर रहा है अभी, किसी का मोबाइल फ़ोन वाइब्रेट कर रहा है, कुछ बीप बीप आवाज़ हुआ, कुछ और जगह से आपको कुछ बीप बीप साउंड सुनाई दिया होगा। हम्म, या आपके पर्सन के फ़ोन में कुछ आया होगा messages. Hmm, I do feel like that. यहाँ पे जो मुझे यहाँ पे फील हो रहा है बिल्कुल कि ये पर्सन जो है बेसिकली वो जो सादगी है, ठीक है, जो आप ही सिर्फ इनको कंफर्ट देते थे, वो सारी पल को याद करते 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 ये पर्सन जो है ना मायूस हो रहे हैं धीरे धीरे। इनका भी फ्रस्ट्रेशन लेवल जो है बढ़ते जा रहा है, because once they had ignored you, right now they are craving for your feelings. एक बार इन्होंने इग्नोर कर लिया, अभी क्या है आपकी फीलिंग्स के लिए तरस रहे हैं ये इंसान। अच्छा, आपको इतना ज़्यादा इस इंसान का परवाह था, आपको लगा, देखो एक टेलीफोन जैसा बन रहा है यहाँ पे, पुराने ज़माने का जो टेलीफोन था ना उस तरह से बन रहा है, जैसे आपको पता है ना वो डायल डायल करके करना पड़ता था, उस तरह से। So they are thinking of giving you a call. I do find ये पर्सन आपको कोई स्पेशल गिफ्ट दिए थे, and that may be related to any kind of dress और some kind of, uh, your, what's this called, yes, something related to dresses और समथिंग रिलेटेड टू हो सकता है फोटोज और फोटो फ्रेम्स और समथिंग। ठीक है, उनकी आंखें देखो नरम हो रहा है धीरे धीरे। जब हो सकता है कि ये रीडिंग जब आप देख रहे हो आपके पर्सन हो सकता है लिटरली रो रहे हो उस दौरान। हम्म, Okay okay. ये पर्सन अभी भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन मोड पे है। इनको इस तरह से लग रहा है कि आपको ना इस तरह से है कि ये आपको किसी भी तरह या अगर झूठा भी प्यार करे तो भी सही है, आपके लाइफ में आ जाए बस और कुछ नहीं चाहिए। आप बहुत ज़्यादा, आप इनके लिए इतना ज़्यादा मायूस हो, वरिड हो, ये क्या कर रहे हैं, क्या खाना खाया इन्होंने, हर एक चीज़ आप इनको बोलते थे और ये छोटी छोटी चीज़ भी ये आपके साथ धीरे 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 इनको बोर्डम फील हुआ रिलेशनशिप में। Okay all right, let me see more. अभी ये पर्सन जो है ना, इनको लग रहा है वो चीज़, बट ये पर्सन कबूल नहीं कर रहा है उस चीज़ को। They are not accepting it, they are literally denying it. उनका मन को ना ये कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। Okay, Y letter is formed. तो ये न्यू ईयर में ये शायद इन्होंने कोई रेजोल्यूशन लिया होगा आप दोनों की रिलेशनशिप के बारे में, क्योंकि ये बहुत दिन तक ये पर्सन इस तरह से सहन नहीं कर पा रहे हैं। आइदर तो ये पर्सन सोच रहे हैं कि ये इसका फ़िलहाल तो कोई सोल्यूशन तो होगा ही ना। Okay, T letter is formed, T हो सकता है आपके ये पर्सन के initials. Okay, someone's mother और फादर is involve here, confirmed है यहाँ पे। मॉम एंड डैड यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट है यहाँ पे। जैसे मैंने आपको बताया था कि थर्ड पार्टी रिलेशनशिप यहाँ पे है, मॉम एंड डैड, उनकी दखल अंदाजी है इस रिलेशनशिप में। और देख रहे हैं उनका थर्ड पार्टी अगर है तो क्या है, उनका मन का कोई रेस्ट्रिक्शंस है, लिमिटेशंस है। Okay, let me see, universe please guide me the right direction कि इनके जो पार्टनर्स हैं ना, उनका कोई रेस्ट्रिक्शंस है क्या, कोई थर्ड पार्टी है, येस और no. Hmm can you see the yin and yang symbol over here? ये पर्सन जो आपसे मूव ऑन करते हैं फिर आ जाते हैं, this is a part of, मुझे लग रहा है, यिन एंड यंग सर्कल। ठीक है, ये जो साइकिल का जो पार्ट है, this is a phase. हो सकता है यही था कि इन्होंने आपको जो निगलेक्ट किया, आपकी वजूद को नहीं समझा इन्होंने। यही मुझे बोलने की कोशिश कर रहे हैं यूनिवर्स एंड स्पिरिट गाइड्स कि ये एक already it was destined to be there, that's why he और she had done it. ये होना ही था, इसलिए वो हुआ। ऑल राइट, और मुझे देखना है और क्या है। Let me see more about it.
ऑलराइट, मुझे लग रहा है कि कोई आ, तीसरा इंसान जो है ना वो आपके पर्सन को एकदम पूरी तरह से अपने वश में कर लिया है। तो यही वजह है कि ये पर्सन जो है ना बिल्कुल भी, ठीक है, अपने जो जैसे देखो अगर कोई हमारे सामने आके पोक करता रहे, ये करो ये करो ये करो वो करो, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, हम मजबूरी से हो, ठीक है, आदर हमारे ब्रेन में वो चला जाता है तो हम उसके हिसाब से काम करना स्टार्ट कर देते हैं। तो यही है, हो सकता है उनके सिस्टर हो, मॉम हो, उनकी वाइफ हो सकती है, एक्स हो सकता है उनका, कोई और हो सकता है, रिलेशनशिप अफेयर्स हो सकता है, इनके खुद के भावनाएँ हो सकता है, पर वो उसका चांसेस कम है। Okay, I can see the rooster. Rooster आपको पता है ना? ओके, तो ये अलार्म जैसा उनके लिए है अभी। अभी मुझे लग रहा है यूनिवर्स अब उनको सिग्नल्स भेज रहा है, they are giving them literally signals. उनका क्या मन कर रहा है अभी देख रहे लेते हैं गाइस, उसका बाद में हम देखेंगे। उनका मन इस तरह से है कि कि हो सकता है कि कुछ लोग यहाँ पे हो सकता है when you are very intimate, okay, हो सकता है कि एक ही चादर के नीचे, एक ही शॉल के नीचे, एक ही, okay, you were been very close, और सारे जो पल है वो याद आ रहे हैं, क्योंकि वो जो आपके प्रेजेंस है, ठीक है, वो आपके, देखो everyone has their own style of love, ठीक है, तो हो सकता है वो सारी चीज़ वो मिस कर रहे हो इस वक्त। हम्म, ओके, यहाँ पे मुझे बार बार इस तरह से लग रहा है कि यहाँ पे ना कभी कभार हो सकता है कि आप दोनों के बीच में, ठीक है, इस तरह से हुआ कि चलो सॉल्व हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, फिर हुआ भी, फिर नेक्स्ट मॉर्निंग से वही आपको लगा ये पर्सन क्यों नहीं समझते हैं आपको, आप तो इतना ज़्यादा डेडिकेटेड हो। इनका थोड़ा सा हो सकता है कि चिड़चिड़ापन ये करते हैं क्योंकि इनको हो सकता है सेटिस्फेक्शन नहीं है इनका, जो मुझे दिख रहा है यहाँ पे। मतलब कोई भी रिलेशनशिप हो, इनका पैसा हो, कोई जॉब हो, सेटिस्फैक्ट्री नहीं होता। मतलब इनके मन के अनुसार कोई काम करे तो बेहतर, वरना तो कोई बेकार, इस तरह से। मतलब मैं जो बोलूँगा, मैं जो बोलूँगी वही होगा, थोड़ा सा ज़िद्दी, थोड़ा सा घमंडी, इस तरह से।
घमंड है इंसान का। स्कॉर्पियो हो सकता है, कैंसर, पाइसिस, स्कॉर्पियो। इनको सिर्फ पता है ना क्या है इसका, इंसान का जो मेन लक्ष्य है उनको बेस्ट उठाना है। सपोज हम लोग जाते हैं राइट शॉपिंग मॉल में, नाउ एनी ह्यूमन बीइंग, कोई भी इंसान एक प्रोडक्ट या सर्विसेज के साथ कंपेयर नहीं किया जा सकता। फिर भी सोचो हम अगर हम गए शॉपिंग मॉल में और हम क्या करेंगे, या कहीं से भी हम शॉपिंग कर रहे हैं या कहीं से भी हम जा रहे हैं, खाने का चीज़ ले रहे हैं, पहनने का चीज़ ले रहे हैं, जो भी चीज़ ले रहे हैं, ठीक है। सोच लो एक मोबाइल का एक, अ, कवर ही लेना है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, बेस्ट को उठाएँगे ना। इस तरह से इनका मेंटालिटी, मतलब ये पहले अपना माइंड और लॉजिक का यहाँ पे यूज़ करते हैं, उसके बाद ना ये अपने इमोशंस को फिर देखते हैं, ठीक है। ये पहले सोच लेंगे क्या मेरा फ़ायदा है, तो आप बोल सकते हो they can be selfish और समथिंग, बट शायद इन्होंने जाहिर नहीं कि आपको नहीं लगा, क्योंकि प्यार में तो very frankly you can not understand this things. आपको लगेगा कि सामने वाला इंसान से बेहतर और कोई नहीं है दुनिया में, ठीक है। यही था इनका जो इनर था जो मैंने आपको आपके सामने रखा। Okay, I do find many, uh, आपके घर के सामने, इनके घर के सामने हो सकता है बहुत बड़े बगीचा हो, बहुत बड़ा बगीचा हो। एंड कैन यू सी यहाँ से एक पेड़ यहाँ पे जैसे फॉर्म होते जा रहा है यहाँ पे। तो देखो ये पर्सन का नेक्स्ट मोटिव हम देखते हैं, नेक्स्ट मूव हम देख लेते हैं, क्या करना क्या चाहते हैं basically. They want to come close to you basically, but, uh, because of certain confusions in their mind, अभी भी उनके मन में डाउट है, ठीक है, और प्रेशर्स भी है। देखो न्यू, uh, मुझे लग रहा है न्यू मून तक आपके पास कुछ ना कुछ जवाब आ जाएगा, नेक्स्ट न्यू मून तक। ओके, अमावस्या बोला जाता है उसको। नेक्स्ट न्यू मून तक आपके पास कुछ ना कुछ आप आइदर क्लैरिटी से देख पाओगे इस रिलेशनशिप को, या ये पर्सन कुछ ना कुछ कन्फेस ज़रूर करेंगे। I do find that. Yes, new moon मुझे दिख रहा है यहाँ पे। पर्सन पाइसिस हो सकता है, ओके, स्ट्रॉन्ग चांसेस है पाइसिस होने का। All right, now let me see through the tarot cards. वो गाना मुझे याद आ रहा है, ज़रा ज़रा बहकता है महकता है तेरा बदन, ठीक है, झूठा ही सही प्यार तो कर, इस तरह से। <laughs> बारिश में भीग जाए हम। सो, ये पर्सन का नेक्स्ट एक्शन क्या रहेगा, नेक्स्ट मूव क्या रहेगा, जो आप लोग काफ़ी ज़्यादा मुझे पूछते हो। Okay, so let me see, और मैं थोड़ा सा टाइम फ्रेम बताने की कोशिश करती हूँ। So next move, next action क्या रहेगा।
Alright, <laughs> six of cups. Wow, wonderful. It's wonderful actually. Oh my God, they are going to bring some flowers for you. Flowers तो मेरा ऊपर से पिंक दिखाई दे रहा है, देखो आज पिंक वाला वो पीच वाला भी कलर लिया था मैंने। They are going to offer you something. Oh my God, ठीक है, ऑल राइट। और जिस टाइम पे ऑफर करेंगे मुझे लग रहा है कि उसके आसपास ओके हो सकता है कि ये पर्सन फ्लोरिस्ट के पास जाए और ख़ुद ब खुद आपके मनपसंद जो कलर है फ्लावर, आप जो भी पसंद करते हो वो ऑर्डर दे। कुछ लोगों के लिए यहाँ पे पिंक बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है, हो सकता है पिंक। वैलेंटाइन डे तो आ ही रहा है गाइस, भले ही Timeless है फिर भी, ठीक है। मुझे लग रहा है कभी भी ग्रीट कर सकता है, हो सकता है आपके बर्थडे आ रहे हो या जो भी है। लवर्स पॉइंट में हो सकता है ये पर्सन आपको बुलाए या घर में बुला सकते हैं आपके ये person. Six of cups of course, Cancer, Pisces, Scorpio मैंने आपको बताया था, ठीक है। ये पर्सन जो है याद कर रहे हैं वो सारी मुलाकातें, ठीक है। हो सकता है ये प्रपोजल भी दे आपको और याद भी कर रहे हैं कि फिर से ये आपके ऊपर, ठीक है। Oh my God, so they are remembering you very much. देख लेते हैं नेक्स्ट। किंग ऑफ पेंटिकल्स, देखो कमिटमेंट, ठीक है। This is a very grounded energy, Taurus, Virgo and Capricorn. तो देंगे ये फर्म कमिटमेंट आपको देने वाले हैं, बट थोड़ा सा आपको मुझे इस पर्सन में थोड़ा सा इस इंसान में मुझे लग रहा है घमंडी स्वभाव, ठीक है, थोड़ा सा एटीट्यूड वाले इंसान। ओ my God, don't mind, हाँ डोंट माइंड। होता है, क्या करें, एटीट्यूड हो जाता है। किसी का घमंड होता है पैसे से, किसी का घमंड हो जाता है, कुछ लोगों का घमंड हो जाता है, मैं नहीं बताना चाहती हूँ। बहुत ज़्यादा अच्छा चल रहा है उनका बिजनेस, इस तरह से हो जाता है। कुछ लोगों का अपने ब्यूटी से हो जाता है। सब लोग के अंदर ही कुछ ना कुछ एटीट्यूड है, बट कुछ लोगों में ज़्यादा है, कुछ लोगों में कम है। हमें एडजस्ट करना पड़ता है, कुछ नहीं। देख लेते हैं उनका next action. Queen of Pentacles, so King of Pentacles and Queen of Pentacles, so you make an ideal couple, ठीक है। ये मानते हैं इस चीज़ को। तो नेक्स्ट एक्शन बहुत ज़्यादा फर्म कमिटमेंट होगा, चाहे आप मेल के लिए देख रहे हो या फीमेल के लिए। Okay, all right, so next action please universe, next action. Fool, of course a new chapter of your life, नया चैप्टर शुरुआत होने वाला है, इतिहास को दोहराया जाएगा फिर से। सो सिक्स ऑफ कप्स के नीचे आ रहा है फूल, इतिहास को दोहराया जाएगा फिर से, वो प्रपोजल देंगे आपको। रिकन्सिलिएशन होगा अगर आप नो कॉन्टैक्ट में हो, अगर आप कॉन्टैक्ट में हो तो ये बोलेंगे let's get married, let's get married. Okay, Seven of swords okay wait next the hermit कुछ लोगों के लिए देखो it's almost you can say yes twenty percent chances are there कि ये पर्सन फिर भी अपने जो फीलिंग्स है, इसको हाइड करने की कोशिश करेंगे, ठीक है? आपको आएँगे तो ज़रूर ये पर्सन आपके पास, लेकिन जब हो सकता है कि आप कमिटमेंट मांगो तो ये पर्सन हो सकता है कुछ लोगों के लिए। पर्सन ना बोले, ये पर्सन हो सकता है कि अभी भी ये हर्मिट स्टेज पे है, सिंगल हो सकता है अभी फ़िलहाल ये पर्सन। और ये पर्सन जब तक, जैसे मैंने आपको बताया कि कन्फ्यूज़न एनर्जी यहाँ पे मुझे दिखा, Virgo, Aquarius, Gemini, Libra, Aquarius, यहाँ पे देखो मेजर अगर एक्वेरियस था यहाँ पे भी था, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn. Anyway ये जो पर्सन है उनको लगता है कि देखो कमिटमेंट देने तो आएँगे, फिर बाद में ना कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पर्सन फिर से, ठीक है, आपसे एस्केप करने की कोशिश करे। They can make तो whatever is the truth मैं मुझे उसको बताना है, आपको सुनना है, ठीक है, क्योंकि आप भी उनका एक्टिविटीज़ को फिर ट्रैक कर सकते हो कि वो क्या किए हैं। फिर ये पर्सन क्या करेंगे, आपसे छुप छुपा लेंगे अपने इमोशंस को, और ये फिर आपको ये बता सकते हैं let me be alone for some time, मुझे थोड़ा सा स्पेस दो फिर मैं बताती हूँ, ठीक है। अभी हम देखते हैं और क्या है उनका next motive, next action. Five of cups. देखा पर्सन फिर से मिस कर रहे हैं आपको, अभी भी मिस कर रहे हैं, अकेला है फिलहाल। देखो उनको कुछ कुछ समझ में नहीं आया, उनको, उनको लग रहा है अभी कि इन्होंने रिलेशनशिप को खो दिया। Maybe they are spending the time in bars, हो सकता है कुछ, not that bar, drinking, ठीक है, हो सकता है ये पर्सन थोड़ा सा इस तरह का चीज़ ले रहे हो, because it is a bar, ये बार का एक पिक्चर है यहाँ पे, ठीक है। ऑल राइट, ऑल राइट, यहाँ पे ये आ चुका आ चुका है the world, wow so nice. देखो आपको ये देखो बॉटम ऑफ the card ये है टेन ऑफ कप्स, ये पूरी करेंगे। अगर आप मैरिड हो तो हो सकता है कि आपके हस्बैंड हो या आपके वाइफ हो, वापस आ सकते हैं ये पर्सन, रिकन्सिलिएशन कर सकते हैं ये पर्सन, फिर से आपका रिलेशनशिप इम्प्रूव भी कर सकता है। सन है बैकग्राउंड में, इमोशनल सेटिस्फेक्शन आपको मिलेगा ज़रूर, but before that you may have to wait a little. हो सकता है कि आपको इंतज़ार करना पड़े। अगर आप इस पर्सन का इंतज़ार करना चाहते हो so you can do it. Leo, Taurus, Aquarius, Scorpio, Aquarius, Gemini and Libra. फिलहाल ये पर्सन कुछ लोगों के लिए, अराउंड ट्वेंटी परसेंट लोगों के लिए आपके पर्सन अगर आपको कमिटमेंट देने आए, अगर आपको प्लान्स भी आपको समझाए कि इसके बाद हम ये करेंगे, तो आप ध्यान रखना कि वो क्या प्लान्स कर रहे हैं, लेकिन कमिटमेंट क्या दे रहे हैं आपको, या सिर्फ कांटेक्ट करने के लिए आया, क्योंकि बहुत सारे मैसेजेस मुझे मिलते हैं सिर्फ कांटेक्ट हुआ है और कनेक्शन हुआ है, कुछ मैसेजेस मिलता है उन्होंने कमिटमेंट कर दिया है। So just check it out, ठीक है। उन लोगों के लिए जो आपको लगे अलर्ट होना कि उनका मोटिव क्या है, कि फ़िलहाल आपको कमिटमेंट देना है या नहीं, that is the main issue, या आपको फिर से उलझा के ना चले जाइए, ठीक है। I am just speaking for your guidance, okay. So this are the overall feelings of your partner and next action. Next action में बॉटम ऑफ द डेक में अगर वर्ल्ड और two of, uh, cups, ten of cups आया है, इसका मतलब ये है of course this person wants a positive stable connection with you and they want to take a move. ये मूव लेना चाहते हैं of course, but for 20% they may be in a confuse state, ठीक है। So this is all for today. I hope you like it. If you like, please do subscribe, share and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth exposes darkness.